इस ने जो घोशड़ा पत्र जारी किया तो उन लोगों ने बता दिया कि हम देश के लिए बिलकुल काम नहीं करने वाले हैं हम देश के खिलाफी काम करेंगे क्योंकि यह लोग सिरफ बोर्ड बैंक की राजनित करते हैं इनका पूरा जो जो हारलाल नहरू ने जो सुरवात किया था वो प्रधान मंदरी बनने के लिए देश का बटवारा कर दिये और बहुत सी ऐसी सर्तों को मान लिए जो उन्हें नहीं मानना चाहिए था और जम्मु कस्मीर के मामले में भी उन्होंने उसको स्पेशलिस टेस्टर दिया धारा तीन सो सुत्तर दी आर् TB-370 और उसके बाद से आर्टिकल 35A नागरिकिता का जो अधिकार दिया उन्होंने कि जम्मु कस्मीर की लड़की है अगर वो इंडिया की लड़के से साधी करती है तो उसका पूरा सीटिजन सीप वहां से खतम हो जाता है अगर वही लड़की पाकिस्तान के लड़के से साधी करती है तो पाकिस्तान का लड़का है वो कस्मीर का उसको नागरिकता मिल जाती है और वही लड़की इंडिया के लड़के साधी करती है तो इंडिया के लड़के को वहां पे नागरिकता नहीं मिलती है और भारत के लोग, इंडिया के लोग वहाँ पे कुछ भी खरीद नहीं सकते हैं, खरीदी बिक्री नहीं कर सकते हैं, तो ये जो इस पेसल इस्टेजर का दर्जा उन्होंने दिया, पहले तो वहाँ पे अपने दोस्त को एंटर्टेन करने के लिए उन्होंने बोले कि मुझे परदार मंतरी, मुझे भी परदार मंतरी बनना है, तो कहा कि भाई जो परदार मंतरी बनना है तो बनो, उनको भी परदार मंतरी बना दिया, बाद में ये सिस्टम वहाँ से हटाया गया परदार मंतरी का, फिर वापस ये कह रहे हैं, उमर अब्दुल्ला की वापस हम चाहत प्रदार मंत्री बने जैसे कश्मीर ऐसा लगता है जैसे इनके पिता जी की प्रपरटी हो में भूबा मुप्ति और मर अब दुला और इनके सपोर्टर राउल गांधी और कांग्रेस ऐसा लगता है कि पूरा जो भारत देश है इन लोग की प्रपरटी है जो मन करें आये वो क और इस इन्होंने घोषड़ापदर में जो बात कही है कि हम वहां से जारा 307 को हटाने का कोई काम नहीं करेंगे वहां पे जो स्पेशल फॉर्स गई है उनकी जो उनको जो सुब्दा दिया गया है उसको इसको अटालेंगे और देसधरोईयों को बरहाव देंगे यानि कोई भी कहें कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, इंसा अल्ला हुआ इंसा अल्ला हम उसको कुछ भी नहीं कहेंगे। तो पूरे दुनिया में जहां भी इस्लाम में कटरता है अगर ओलो के अंदर फ्लेक्सिलिटी नहीं है कटरता है एजुकेशन नहीं है तो वो पूरा देश ही बरबाद है जिन लोगों ने आदनिक्ता को समझा और भारत के जो नरम पंध है असनातन धरम को जो जिन लोगों न करेंगे और प्रग्रेस कर भी रही होगी तो उसके पास तेल वेल है तेल बेच के कब तक उनका काम चलेगा तेल तो खतम हो जाएगा दुसरा चीज दुसरे जगावलों इन्वेस्ट्मेंट नहीं कर रहे हैं तो वहां पे बहुत सी कंट्री है जहां पे अनाज नहीं होती ह भारत में दो सब कुछ होता है ती जो कांग्रेस ने घोषडा पत्र जारी किया है कि देश द्रोहियों को हम एदम खुला छोड दे देंगे कोई भी कहीं भी गुरकपुर में चाहे लखनवु में चाहे दिल्ली के जिहन्यू में चाहे बंबवाई में कहीं कोई भी कुछ भ पूरा देश के इजट की वाट लगा दिया इन लोगों ने परदान मंतरी मनमोहन सिंग को नवाज शरीफ अमेरिका में जाके कहते हैं कि ये तो देहाती महिला की तरह दिखते हैं उसका बिरोध नरेंदर मोधी जी करते हैं कहते हैं कि नवाज शरीफ तुम जवान समहल के बाद करो तुम भारत के परदान मंतरी को इस तरह नहीं कह सकते हो लेकिन जब से नरेंदर कि आप देश से कुछ भी लेना देना नहीं है यह लोग सिरफ और सिरफ वोट बैंक के लिए कुछ भी कर सकते हैं किसी को भी गिरवे लख सकते हैं अब यह वापस कह रहा हैं कि धारा तीन ससुत्र के साथ हम छेड़ी सार नहीं करेंगे जबकि भाजपा का में जो प्लक्च है कस्मीर में समाने हालत करना कस्मीरी पंडितों को वहाँ पे बसाना लेकिन कांग्रेस के घोषड़ा पत्र में बिलकुल नहीं है कस्मीरी पंडितों का नाम तक नहीं लिया गया और यह राहूल गांधी जाके अपना गोत्र बताते फिर रहे हैं कि हम भी पंडित हैं हमारा फ्लाना गोत्र है ठीकाना गोत्र है ये कौन सा गोत्र है इनका कि जो कस्मीरी पंडितों की बात तक नहीं करते हैं कस्मीरी पंडितों के बारे में एक सब दिन के गोसड़ा पत्र में नहीं है कस्मीर में इनके जो रिष्टेदार हैं सब रिष्टदारों को बचाने के चक्कर में हैं और वो के रिष्टदार लोग ही वहाँ पे हमेशा राज करें प्रधान मंत्री बनें इन्हों ने 1954 में जो 35A का घटिया जो धारा वहाँ पे लगवा दिया आर्टिकल आडिनेंस पास करवा के उसको यह लोग अटाने के वैसे ही रहने देंगे और देश द्रो कोई कहीं भी कुछ भी कहें देश द्रो की बात करें देश को गाली देश मुर्दा बात कहें इंडिया मुर्दा बात कहें तो भी यह कुछ नहीं ऐसा नियम बनाना एलो चाहते हैं गुषड़ा पत्र में और इसको सेना को जो अधिकार वहाँ पर मिला है उस अधिकार को वहाँ पर कम करना चाहते हैं सेना की संख्या को वहाँ पर कम करना चाहते हैं और 2004 से लेके 2014 तक इन लोगों ने जिस तरह देश की अर्थ व्योस्टा को चोपट कर दिया अगर इनको वोट दिया गया और यह जीत जाएंगे तो देश को बरबाद करकर रख देंगे इनका मेन लक्ष है कि किसी तरह सत्ता में आ जाए और हम डोगों ने जो करणो अर्भो रुपे घोटाला करके रखे हैं बिदेशी बैंकों में जामा करके रखे हैं आमारे उपर जो इनके ऊपर जो केस फाइले होई हैं और इन में से बहुत से लोग फसने वाले हैं और जेल जाने वाले हैं तो इस वज़स ये लोग किसी भी तरह से सत्ता में आना चाहते हैं ताकि ये लोग सत्ता में बने रहें और इनके उपर करवाई नहों तो दोस्तों इनका गोशडा पत्र आप लोग पढ़िए और देखि पाकिस्तान परश्ट मेता हैं। जितना पाकिस्तान का ये लोग भलाई कर सकते हैं। उतना एरोग करने वाले हैं। जिस तरह पाकिस्तान चाहता है कि इंडिया बरबाद हो जाए। और कस्मीर में नार्मल जो बेवस्था हो ना ओ धारा 370 बना रहा है। 35 बना रहा है यही बात महभुवा मुक्ति भी कहती है और यही बात पुमर अबद Saleh और यही बात कांग्रेस भी कहती है तो तो इन लोगों में थाफ WHO करें और यह लोग करते हैं कि हम वहां उन तुम्हारा हम तुमसे रिक्वेस्ट करेंगे तुम्हारी हर बात को मानोंगे तुम कहोगे परदान मंतरी तुम्हें वहाँ परदान मंतरी बना देंगे सब कुछ करेंगे यानि कि ये वोट के लिए कुछ भी कर सकते हैं तो दोस्तों आप लोगों को समझना पड़ेगा कि कंग्रेस और राहूल गांदी की क्या मान चिकता है वैसे भी राहूल गांदी की अतिंगबादी लोग करते हैं जिबकि इसके पीछे पूरी ISI वहां की और पूरे जो वहां की सुड़ा पत्र बनाया है वह भारत को बरबाद करने के लिए और जो पात साल के मेहनत से भारत ने जो पूरे दुनिया में अपने अताकत और अपने इकनामी को बढ़ाया है और कि इसके अस्तर को उपर उठाया है हर चेतर में रोड बन रहे हैं पानी की टंकिया बन रहे हैं इसको हम एक एक-एक तरह से हर चीज पे समान रूप से लगाएंगे अब बताइए गरीब मर्सीडिस पर उतनाई टक्स diferencia बेट एक इख़धा दाल और जितनी जरुरत मंद्चिद वने चीजें जैसे में टाइल है प्याज है हर चीज पे लोग उतना ही टेक्स लगाना चाहते हैं देखिए इनकी जो मानसिक दिवालियापन है या जो इनका इकनामिक के बारे में इनके सरकार में इनके सरकार इन लोगों की जब सरकार थी तब दाल हमको 200 रुपे 180 रुपे किलो खाने पड़े तो बाद में ज हैं इतना मतलब बक्वास टाइप कर रहे हैं कि इसका किस तरह से कहें हम इसको इनकी जो जीएस्टी में जो वेवस्था हुआ है तो बहुत से जो जरूरत वाली चीजें हैं उनमें कम रखा गया जिसे दूद्व गरे हैं उसमें हाई नहीं चावा लोगर जो भी नहीं के ल है या बिलकूल ही नहीं है और जो जिन चीजों की जरूरत है गरीब अमीर लोग इस्तेमाल करते हैं उन चीजों पर टेक्स स्टी जादा है लेकिन का अंग्रेस का कहना है कि हम जिस्टी को हर चीज में एक समान करके रहेंगे यानि कि गरीब अमीर का खाई हम मिटा देंगे तो भाई गरीब लोग के जो चीन चीजों का इस्तेमाल करते हैं उसमें आप जब टेक्स बढ़ा दोगे जेस्टी बढ़ा दोगे तो उनको किस तरह से नुकसान होगा इसका अंदाजाओ लोग नहीं लगा रहे में लोग देखिए इसमें इनका मेंन जो मकसद यही है कि किसी बीतरह से में लोग सatory और जो बरस्तचार प्रस्ता चार का फोल ना खौने और जो टुख़े टुखरे जो ए ये क्लि लोग हैं और कसमीर में में जो मेंप मुप्ती और उमठ अभ्षण जो चाहते हैं उसी तरह का यह लोग प्लान बना रहे हैं तो इस गुषड़ा पत्र का अगली दुसरा इस एपिसोड में पनाऊंगा और इसमें बताऊंगा कि किस तरह इस गुषड़ा पत्र का वापस पॉस्ट माडम करेंगे इस तरह इनका परचार आगे बढ़ेगा कांग इसराइब करेए